तो हेलो गाइस, आज की इस बार वीडियो में हम btth की episode 104 की पार्ट 2 को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और अगर आपने पिछले बार एपिसोड नहीं देखो तो जाकर के जरूर से देख लेना, मैं लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया हो। तो चलिए बिना कोई बकवास किए बढ़ते हैं हम वीडियो की तरफ। और जैसे तुमने पिछले एपिसोड में देखा था कि जैसे ही हैन यूई ने स्काई स्टोन स्टेज पर सबन की तरफ इशारा करके कही थी कि आज होंग चैंग से फाइट में नहीं बल्कि ये लड़का करेंगे, तो वहाँ पर के सभी के लोग पूरी तरीके से हैरान हो गए थे। और वो सभी कह रहे थे कि ये बंदा जरूर कोई बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सन होगा, क्योंकि हैन यूई की लाइफ हैन क्लैन के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और हैन क्लैन कभी भी अपनी बेटी को होंग क्लैन के हवाले नहीं करना चाहेंगे। और अब इसके साथ ही इधर होंग क्लैन का हेड होंगली Xiao yan को बड़े गौर से देखने लगता है, क्योंकि उसने Xiao yan को आज से पहले यहाँ पर कभी भी नहीं देखा था और उसे पता था कि हैन क्लैन कभी भी किसी रैंडमली एक्सपर्ट को होंग चैंग से फाइट करने के लिए इनवाइट नहीं कर सकता। यह बंदा जरूर कोई बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सन होगा। और अब इसके साथ ही हम उस होंग क्लैन के हेड होंगली के पीछे एक रेरो पर्सन को देखते हैं जो कि अपनी आंख बंद करके बैठा हुआ था और वो वहां पर के लोगों की बातें को सुनकर अपनी आंखें खोल लेता है और वो Xiao yan की तरफ देख करके कहता है कि ये छोटा लड़का ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, मैं हैरान हूँ कि हैन क्लैन इस तरह का एक्सपर्ट कहाँ से ढूंढ लिया। अब ये बात सुनकर होंग क्लैन का हेड होंगली बड़ी हैरानगी से उस बुड्ढे से पूछता है कि क्या मेरा बेटा होंग चैंग इस लड़के को हरा पाएगा क्या, जिस पर वह बुड्ढा होंगली से कहता है कि अभी होंग चैंग मेरे विंड लाइटनिंग पवेलियन के बहुत सारे की मेथड्स को प्रैक्टिस कर रहा है और तो और बहुत सारी दाव टेक्निक भी है जो कि इसने सीख लिया हुआ है और कोई भी दोवंग क्लास का एक्सपर्ट जो कि उसके सेम लेवल का हो वो होंग चैंग से फाइट नहीं कर पाएगा, क्योंकि होंग चैंग अपने से दो या तीन स्टार हायर लेवल के दोवंग क्लास के एक्सपर्ट को भी बहुत ही हरा देगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पूरे दाव की कॉन्टिनेंट में ऐसे लोग नहीं जो कि इसे हरा ना पाए, ऐसे लोग हैं, लेकिन ये नौबत नहीं आई कि वो लोग अभी के लिए सेंट्रल प्लेन के इस हिस्से में अपेयर हो जाए और इसे हरा दे। और ये कहने के बाद वो और पर्सन फिर से अपनी आंखें बंद कर लेता है। अब इधर दूसरी तरफ होंग चैंग बड़े ही एरोगेंट वे में Xiao yan से पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है, जिस पर Xiao yan उसे इग्नोर करके कहता है कि मैं एक नेमलेस इंडिविजुअल हूँ जो कि तुम्हारी तरह इतना मशहूर नहीं है। अब Xiao yan की ये बात को सुनकर होंग चैंग बहुत ही ज्यादा गुस्से में जाता है और वो Xiao yan से कहता है कि अपने बाप के साथ इस तरह से बात ना करो और मैं तुम्हें दस सेकंड का टाइम दे रहा हूँ, तुम डिसाइड कर लो कि तुम्हें मुझसे फाइट करना है या फिर यहाँ से दफा होना है, और अगर तुमने मुझसे फाइट की तो मैं तुम्हें पूरी तरीके से क्रीपर करके रख दूंगा और तुम्हारी सारी हड्डियां तोड़ दूंगा। जिसके साथ ही Xiao yan उसे कहता है कि अभी दस सेकंड की जरूरत नहीं, चलो फाइट करते हैं। अब इस पर होंग चैंग Xiao yan से कहता है कि जैसा कि तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें मार दूं तो फिर तुम मुझे ब्लेम ना करना कि मैंने तुम पर रहम नहीं किया। और ये कहकर होंग चैंग अपनी बॉडी से अपनी लाइटनिंग डॉकी को बाहर निकाल लेता है और Xiao yan इस लाइटनिंग डॉकी को देखकर बड़े ही अच्छे अंदाज से कहता है कि हाँ, लाइटनिंग डॉकी, क्योंकि Xiao yan इस लाइटनिंग डॉकी के बारे में काफी कुछ जानता था और उसे पता था कि यह लाइटनिंग की मेथड बहुत ही ज्यादा फ्राइटिंग स्ट्रेंथ को पोजेस करता है। और इधर Xiao yan ये सब सोच ही रहा था तो तभी होंग चैंग Xiao yan से कहता है कि तुम मेरा नाम आज के बाद याद रखोगे और मेरे हाथों से हारना तुम्हारे लिए बहुत ही ज्यादा ऑनर की बात होगी। और ये कहकर होंग चैंग एक बहुत ही बड़ा लाइटनिंग बोल्ट बनाकर Xiao yan के ऊपर अटैक कर देता है, जो देखकर Xiao yan अपनी जेड किंग डॉकी को बाहर निकाल लेता है और अपनी सिर्फ एक ही हाथ के इशारे से उस लाइटनिंग बोल्ट को वहीं पर खत्म कर देता है। और उस अटैक को खत्म करने के बाद Xiao yan एक स्माइल के साथ कहता है कि यंग मास्टर होंग चैंग, तुम ये छोटे छोटे अटैक मुझ पर ना करो, तुम अपना रियल ट्रिक्स मेरे सामने प्ले करो, ये मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। अब Xiao yan की ये बात को सुनकर होंग चैंग बहुत ही ज्यादा गुस्से में जाता है और वो Xiao yan से कहता है कि तुम तो मुझसे भी ज्यादा एरोगेंट हो, चलो मैं देखता हूँ कि तुम इतनी ज्यादा क्वालिफाइड हो जो तुम मुझे अपनी पूरी स्ट्रेंथ को यूज करने पर मजबूर कर सको।
और इसके साथ ही हुआंग चैंग अपनी एक फिस्ट बनाकर अपनी लाइटनिंग दाउकी से उसे कवर करके Xiao yan के सर पर उसे अटैक कर देता है, मगर Xiao yan बहुत ही इजीली उसके अटैक को डॉज कर लेता है। और इधर हुआंग चैंग Xiao yan को अपना अटैक डॉज करता देखकर एक स्माइल के साथ वो अपनी दूसरी हाथ से एक बड़ा सा गला बनाकर उसे Xiao yan के चेस्ट पर अटैक कर देता है। लेकिन तभी Xiao yan अपनी दो फिंगर पर अपनी दाउकी को बाहर निकाल कर हुआंग चैंग की उस गला को किसी कैंची की तरह काट देता है और उस अटैक को वहीं पर खत्म कर देता है। और अब इधर हुआंग चैंग अपनी इस अटैक को खत्म होता देखकर काफी ज्यादा हैरान हो जाता है और वो Xiao yan से कहता है कि तुम्हारे पास वाकई में ही कोई ना कोई स्किल है, तो फिर तुम मेरे विंड लाइटनिंग पवेलियन की विंड लाइटनिंग गला को जरा टेस्ट करके मुझे बताना। और अब इसके साथ ही हुआंग चैंग अपना एक हैंड गला बनाने के बाद अपनी दाउकी को उसमें इंसर्ट करना स्टार्ट कर देता है। और फिर हम देखते हैं आसमान से एक बहुत ही ज्यादा ब्लरी सिल्वर कलर का हैंड गला की आफ्टर इमेज बाहर निकल आता है, जो कि बड़ी तेजी से Xiao yan की तरफ बढ़ रहा था। जो देखकर Xiao yan अपनी बॉडी में से अपनी हेवनली फ्लेम से बनी हुई दाउकी को बाहर निकालता है, जो कि हुआंग चैंग के बॉडी से जाकर टकराती है, जिससे वहां पर बहुत ही ज्यादा आवाज पैदा होता है, जो सुनकर हुआंग चैंग बहुत ही ज्यादा हैरान होता है और वो कहता है कि ये किस किस्म की दाउकी है। और इसके साथ ही हुआंग चैंग बिना कुछ सोचे अपनी उस गला से दो शार्प अटैक Xiao yan पर कर देता है, जो देखकर Xiao yan अपने सामने एक डिफेंसिव सी बना रहता है। और अभी Xiao yan अपनी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ के साथ हुआंग चैंग की सभी के अटैक को बहुत ही इजीली खत्म किया जा रहा था। अब ये सब देखकर हुआंग चैंग बहुत ही ज्यादा गुस्से मिलता है और वो कहता है कि विंड लाइटनिंग की अब इस फॉर्मेशन का यूज करने के बाद बहुत सारे हैंड ग्लास आसमान में बन जाता है और वो आपस में मिल जाता है और एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग हैंड ग्ला बन जाता है, जो कि Xiao yan की दिल की तरफ आ रहा था। अब ये अटैक को देखकर Xiao yan थोड़ा बहुत सीरियस होता है और वो अपनी सारी दाउकी को बाहर निकाल लेता है। और अभी Xiao yan अपनी सेवन स्टार दोवंग क्लास के स्ट्रेंथ को भी सबके सामने डिस्प्ले कर दिया था। अब Xiao yan की इस स्ट्रेंथ को देखने के बाद वहां पर के सभी के लोग पूरी तरीके से हैरान हो जाते हैं और वो कहते हैं कि ये बंदा भी दोवंग क्लास का एक्सपर्ट है। अब हमें समझ में आया कि क्यों हैंड क्लैन ने इस बंदे को आगे किया इस फाइट में, क्योंकि ये हैंड we से काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग था और ये वोंग चैंग की बिल्कुल टक्कर का एक्सपर्ट है। और अब इसके साथ ही इधर Xiao yan अपनी दाउकी को बाहर निकाल कर वोंग चैंग पर अपनी कैमरा से अटैक कर देता है और उसके उस लाइटनिंग गला को वहीं पर खत्म कर देता है, जो कि थंडर बोल्ट से बना हुआ था। अब जैसे ही वो अटैक वहां पर खत्म होता है तो एक बहुत ही ज्यादा एनर्जी का ब्लो होता है, जिसकी वजह से आसपास की चट्टानें टूट जाता है और इस अटैक की प्रेशर की वजह से वोंग चैंग काफी ज्यादा दूर जाकर के गिरता है। और अभी के लिए Xiao yan वही की वही स्टील खड़ा था। अब ये चीज देखकर वहां पर के सभी के लोग हैरान होकर कहते हैं कि ये किस किस्म का मॉन्स्टर है जिसने कि वोंग चैंग को भी पीछे हटा दिया। और इधर Xiao yan वोंग चैंग की बेइज्जती करते हुए कहता है कि तुमने क्या सोचा कि तुम इस छोटी सी लाइटनिंग हिडन फोर्स से मुझे नुकसान पहुंचा पाओगे। अब इधर ये बात सुनने के बाद वोंग चैंग Xiao yan से कहता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम सेवन स्टार दो वन क्लास के एक्सपर्ट हो, तुमने सच में ही बहुत ही अच्छे से खुद की स्ट्रेंथ को छुपाए रखा हमसे और मुझे अब समझ में आया कि हैंड क्लैन ने मुझसे फाइट करने के लिए तुम्हें क्यों भेजा। तुम वाकई में ही मेरे अपोनेंट बनने के लिए क्वालिफाई हो, मगर तुम्हारी ये स्ट्रेंथ अभी भी बहुत ही ज्यादा कम है मुझे हराने के लिए। और जैसा कि अभी तुमने मुझे पीछे हटने पर मजबूर किया तो अब मैं तुम्हें विंड लाइटनिंग पवेलियन की सीक्रेट टेक्निक का मजा चखाऊंगा। और इसके साथ ही वो कहता है कि विंड लाइटनिंग गॉड डिसेंट। अब ये कहते ही आसपास बहुत ही ज्यादा खतरनाक ओरा फैल जाता है और अभी होंग चैंग उसी ओरा में कवर था और वो किसी स्ट्रॉन्ग एग्जिस्टेंस की तरह लग रहा था और उसके आसपास बहुत सारी लाइटनिंग स्नेक्स घूम रहा था। और ये सब देखकर हैंड क्लैन के लोगों के होश उड़ जाते हैं और वो कहते हैं कि ये लाइटनिंग गॉड डिसेंट फॉर्मेशन है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और इधर हम देखते हैं Xiao yan को जो कि उसे इस फॉर्मेशन से घंटा ही फर्क नहीं पड़ रहा। और अब इसके साथ ही हम देखते हैं वोंग चैंग को जो कि इस फॉर्मेशन को यूज करने के बाद उसकी स्ट्रेंथ बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी थी और अभी के लिए वो वक्ती तौर पर दुवांग लेवल के नाइन स्टार पर पहुंच चुका था, यानी कि वो दुवांग क्लास के पीक पर पहुंच चुका था। और फिर इसके साथ ही वोंग चैंग अपनी स्टोरेज में से एक माइटी हैमर को बाहर निकाल लेता है और ये हैमर विंड लाइटनिंग पवेलियन का ट्रेसर था और इस हैमर को लाइटनिंग स्टोन से मिलाकर बनाया हुआ था।
और इस हैमर को यूज करके कोई भी बंदा किसी भी एम वन क्लास के एक्सपर्ट को इजीली हरा सकता था। और इधर Xiao yan होंग चैंग का थोड़ा बहुत थोड़ा बढ़ता देखकर वो समझ जाता है कि इसने किसी डी क्लास की मेथड का यूज किया है, और तो और उसके पास कुछ दाव टेक्निक्स भी और एक अच्छा वेपन्स भी है, और इसी वजह से शायद ये अपने से स्ट्रॉन्ग एक्सपर्ट को भी हरा सकता है। और दूसरी तरफ वहां पर के खड़े सभी के लोग ये सब देखकर कह रहे थे कि आज ये लड़का हारने वाला है हमारे इस होंग चैंग से, क्योंकि अगर इसके पास कोई स्पेशल ट्रम्प कार्ड नहीं तो इसका लक बहुत ही ज्यादा खराब होने वाली है। और वहां पर के काफी सारे लोग ये भी कह रहे थे कि इस लड़के ने होंग चैंग को मजबूर कर दिया इस सीक्रेट टेक्निक को यूज करने के लिए। आज हम जानना चाहते हैं कि इस हैन क्लैन और होंग क्लैन में से कौन जीतेगा। और दूसरी तरफ स्टोन चेयर पर बैठा हुआ होंग क्लैन का हेड होंगली खुद से कह रहा था कि आखिर मैंने इस लड़के के बारे में पहले क्यों नहीं सुना, ये लड़का इतनी छोटी सी एज में इस लेवल पर कैसे पहुंच गया। और ये Xiao yan इसका बैकग्राउंड है कि आखिर ये सेंट्रल पेन में आज से पहले क्यों नहीं आया। अब वही ये नाम सुनकर होंग क्लैन के हेड होंगली के पीछे गरुड़ो पर्सन खुद से बड़बड़ाते हुए कहता है कि Xiao yan मैंने भी ये नाम कभी नहीं सुना। और फिर वो गरुड़ो पर्सन होंगली से कहता है कि तुम परेशान ना हो, तुम्हें पता है कि होंग चैंग ने वुड लाइटनिंग पवेलियन की उस सीक्रेट की method god descended lightning की मेथड को यूज कर लिया है, तो अभी के लिए इस बैटल का बीच होंग चैंग होने वाला है, तुम परेशान ना हो। और अब इधर Xiao yan होंग चैंग की बढ़ती हुई स्ट्रेंथ को देखकर अपनी हैबिट स्वॉर्ड को बाहर निकाल कर जमीन पर गाड़ देता है, जिसे देखकर होंग चैंग बहुत ही ज्यादा स्माइल करता है क्योंकि अभी वो लाइटनिंग एफिनिटी वाला अटैक करने वाला था। और फिर इसके साथ ही होंग चैंग Xiao yan से कहता है कि ब्रेड अभी के लिए मैं तुम्हें विंड लाइटनिंग पवेलियन की विंड लाइटनिंग हैमर स्किल का मजा चखाने वाला हूँ, और फ्यूचर में तुम जब भी किसी विंड लाइटनिंग पवेलियन के बंदे को देखोगे तो तुम उससे बचने की कोशिश करोगे और उसे काफी ज्यादा रिस्पेक्ट करोगे, जिस पर Xiao yan अपनी सफेद दांतों से खोलकर दिखा देता है। अब ये चीज देखकर होंग चैंग बहुत ही ज्यादा गुस्से में जाता है और वो बड़ी स्पीड से Xiao yan पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है। अब Xiao yan होंग चैंग को वहां पर से गायब होता देखकर अपनी हैवी रूलर स्वॉर्ड को अपनी बैक के पीछे रख लेता है और तभी होंग चैंग Xiao yan के पीछे अपीयर होकर उसके बैक पर ही अटैक करता है। यानी कि Xiao yan ने ये पहले ही प्रीडिक्ट कर लिया था कि ये बंदा उसके पीछे आकर उसके बैक पर ही अटैक करेगा, तो Xiao yan ने उसके अटैक को बहुत ही इजीली डॉज कर दिया। अब ये देखकर होंग चैंग कहता है कि शाबाश लड़के, तुम तो मेरे थ्री थाउजेंड लाइटनिंग मूवमेंट के आफ्टर इमेज में भी देखने के काबिल हो। और वैसे अभी होंग चैंग अपनी थ्री थाउजेंड लाइटनिंग मूवमेंट का यूज कर रहा था क्योंकि वो विंड लाइटनिंग पवेलियन का डिसाइपल था, इसलिए उसने ये टेक्निक सीखी हुई थी। और Xiao yan उसके बावजूद भी इजीली अपनी हैवी रूलर स्वॉर्ड से उसके सभी के अटैक को ब्लॉक किया जा रहा था, जिसे देखकर होंग चैंग खुद से कहता है कि मुझे अब इस लड़के को जल्द से जल्द हराना होगा क्योंकि जो मैंने lightning god descended secret technique का यूज किया है उसका इफेक्ट थोड़ी देर के लिए ही होगा और जब उसका इफेक्ट खत्म होगा तो मेरी हालत काफी ज्यादा खराब हो जाएगी। इसलिए अब वो thousand sending lightning hammer technique का यूज करता है, जिससे उसके लाइटनिंग हैमर में से बहुत ही ज्यादा औरा निकलना स्टार्ट हो गया था। और फिर वो लाइट के स्पीड से Xiao yan पर अपनी हैमर से अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन तभी Xiao yan भी जल्दी से अपनी six zone body flowing ruler technique का यूज करता है और उससे उसके सारे अटैक को ऑन the spot he block कर देता है। अब जैसे जैसे होंग चैंग की लाइटनिंग हैमर Xiao yan की रूलर शैडो से टकरा रहा था तो Xiao yan की रूलर शैडो टूट रहा था और जैसे ही Xiao yan की एक रूलर शैडो टूट रहा था तो इसके साथ ही दूसरा रूलर शैडो बन जा रहा था, जिसको कि फिर तोड़ने के लिए होंग चैंग एक और माइटी हैमर से अटैक करता था। अब ऐसे ही अटैक करते करते होंग चैंग की थाउजेंड सेंटिंग लाइटनिंग हैमर आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाता है, जो देखकर होंग चैंग बहुत ज्यादा घबरा जाता है और वो कहता है कि मेरे थाउजेंड सेंटिंग लाइटनिंग हैमर इस तरह से कैसे खत्म हो सकता है। और अब इसके साथ ही होंग चैंग अपने उस हैमर को अपने हाथ से छोड़ देता है, जो कि उसके हाथ से निकलते ही फट जाता है और उसका लाइटनिंग स्ट्रेंथ।
Xiao yan की रूलर शैडो को और Xiao yan को हर तरफ से घेर लेता है। और फिर इसके साथ ही वोंग चैंग हंसते हुए कहता है कि अब मैं देखूंगा कि तुम मेरे विंड लाइटनिंग पवेलियन के लाइटनिंग स्ट्रेंथ से कैसे बचोगे। जिसके साथ ही Xiao yan जो कि वो सिल्वर कलर के विंड लाइटनिंग स्ट्रेंथ से हर तरफ से घिरा हुआ था वो हंसते हुए कहता है कि तुम सिर्फ इस छोटी सी विंड लाइटनिंग स्ट्रेंथ के ऊपर इतना ज्यादा एरोगेंट बन रहे हो, तुम्हें इसमें इतना ज्यादा एरोगेंट बनने की कोई जरूरत नहीं है। और ये कहकर Xiao yan अपनी ग्लेज लोटस हार्ट फ्लेम को बाहर निकालता है जो कि उस विंड लाइटनिंग स्ट्रेंथ को ऑन the spot ही खत्म कर देता है। और अब ये सब देखकर वोंग चैंग की पूरी तरीके से फट जाती है और वो कहता है कि ये तो एक हेवनली फ्लेम है। और वोंग चैंग जैसा ही हालत आसपास के लोगों का भी था। और इधर Xiao yan जिसकी बॉडी पर अभी के लिए हेवनली फ्लेम अपेयर हो चुकी थी वो वोंग चैंग से कहता है कि क्या तुम्हारा यही टैक्टिक्स है, मैंने तुम्हें सच में ओवर एस्टिमेट कर लिया लेकिन तुम तो मेरे सामने कुछ भी नहीं। अब ये सब सुनकर वोंग चैंग की एक्सप्रेशन बिल्कुल किसी गधे की गार जैसी हो जाती है और वो सोचता है कि मुझे यकीन नहीं आ रहा कि इस बार मेरा अपोनेंट कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगा जिससे कि वो लाइटनिंग और डिसेंडेंट का यूज करके भी उसे हरा नहीं पाएगा। और अभी तक दूसरी तरफ Xiao yan एक बार फिर से वोंग चैंग से कहता है कि अगर तुम्हारे पास यही टैक्टिक्स है तो अब मेरी बारी, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। और फिर Xiao yan कहता है कि sky fire three mysterious change village lotus first change. अब जैसे ही Xiao yan अपनी sky fire three mysterious change का यूज करता है तो वो दुवंग क्लास के पीक पर पहुंच जाता है, यानी कि वो दुजोंग क्लास से हाफ स्टेप ही दूर था। अब ये चीज देखकर विंड लाइटनिंग पवेलियन की वो गरुड़ो पर्सन कहता है कि आखिर ये लड़का आया कहाँ से और इसने खुद को इतना ज्यादा छुपाया क्यों हुआ था। और इसके साथ ही वो कहता है कि लगता है कि इस बार वोंग चैंग के लिए ये मामला बहुत ही ज्यादा खराब होने वाला है। और इधर ये सब देखकर हैंड क्लैन का लीडर हैंसी बहुत ही ज्यादा खुश होता है और हैरान भी, और वो कहता है कि ये सीक्रेट टेक्निक तो बहुत ही ज्यादा फ्राइटनिंग है और अभी के लिए Xiao yan का ऑरा भी बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो गया है। और इसके साथ ही वो कहता है कि ये लड़का तो वाकई में ही बहुत ही ज्यादा इनक्रेडिबल है, इसकी स्ट्रेंथ तो सेम टू सेम मेरी जितनी हो गई है। और इधर दूसरी तरफ हैंड भी अपने फादर को इस तरीके से बोलता हुआ देखकर वो अपने फादर से कहती है कि जब के वक्त ये लड़का इनर एकेडमी में था तो वो अपनी दादोसी लेवल के स्ट्रेंथ पर होते हुए दोवंग क्लास के एक्सपर्ट को धूल चटा दिया था। और अब तो उस मैटर को बीते हुए काफी साल हो गए और इसकी अचीवमेंट तो पहले से ही बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी होगी। और तो और ये वोंग चैंग Xiao yan का मुकाबला कर ही नहीं सकता, उसका लक ही बहुत ही ज्यादा खराब है जो कि उसे Xiao yan मिल गया। और अभी इधर हम देखते हैं हैंशी को जो कि Xiao yan के प्यार में पागल हो गई थी और वो बिना कुछ सोचे समझे Xiao yan को जाकर के किस कर लेती है। और इसके साथ ही वो Xiao yan से कहती है कि अगर तुम इस वोंग चैंग को हरा दोगे तो मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी कर दूंगी, यानी कि मतलब कुछ भी। और ये वीडियो खत्म हो गया है तो किस लेकर शर्माऊंगा, जाकर के चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो यहाँ तक देखी तो वीडियो को भी लाइक कर देना। और तब तक मैं चला Xiao yan से पहले मैं होंग चैंग को हराने के लिए, तब तक के लिए बाय बाय।